अब polynomial of degree, ये टू कुछ नहीं है यहाँ पे। अब polynomial of degree n, एक polynomial है जिसकी degree n है तो उसमें कितने जीरोस होंगे? जैसे आपको पता हो, अगर हमारे पास क्वाड्रेटिक है, ठीक है, x square plus two x plus one, तो आपको पता है दो जीरोस निकलते हैं। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पे जीरोस की ना, तो आप ध्यान से देखना, ये x plus one का होल स्क्वायर है, तो यहाँ पे दोनों ही वैल्यू वन आ रही हैं, माइनस वन और माइनस वन। अगर मैं इसको जीरो कर दूं तो दो फैक्टर सेम है, दोनों ही माइनस वन देंगे यहाँ पे। तो अगर आपसे कोई पूछे कितने जीरोस मिलेंगे तो एक ही मिलेगा, हालांकि वो सेम होगा लेकिन वो एक ही तो मिलेगा, एक्स के लिए तो एक ही है ना, तो वन जीरो मिलेगा। हालांकि पावर टू है यहाँ पे, हालांकि पावर कितनी है, टू है। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि यहाँ पे x square plus five x plus six है, तो यहाँ पे अगर आप फैक्टर करोगे तो आपके ये फैक्टर आएंगे x plus three x plus two. यहाँ पे आपको एक्स की दो वैल्यू मिल जाएगी, यहाँ पे आपको एक्स की दो वैल्यूज मिल जाती हैं, यहाँ पे एक ही मिल रही है, सेम है। तो इसका मतलब है ज्यादा से ज्यादा दो मिल सकते हैं, या एक भी हो सकता है, या कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कोई वैल्यू नहीं मिलती है। तो एटमोस्ट की कंडीशन लगती है, क्या लगती है, एटमोस्ट एन जीरो, यानी ज्यादा से ज्यादा हमारे पास एन जीरोस आ सकते हैं, एग्जैक्ट एन नहीं आते हैं। जैसे अगर आपके पास क्वाड्रेटिक है ना बेटा, अगर आपके पास क्वाड्रेटिक है तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि दो जीरोस मिलेंगे, हो सकता है दो मिल जाए, मैक्सिमम दो हैं, या हो सकता है एक ही मिले आपको, या हो सकता है एक भी ना मिले, समझ रहे हो? एक भी ना मिलने का कौन सा एग्जाम्पल है, जैसे कि एक्स स्क्वायर प्लस वन, अगर मैं कह दूं एक्स स्क्वायर प्लस वन में जीरोस बताओ तो तुम नहीं निकाल सकते। क्यों? अगर मैं यहाँ पे इक्वल टू जीरो करूंगा एक्स निकालने के लिए तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा माइनस वन, जो कि पॉसिबल नहीं है। किसी भी नंबर का स्क्वायर नेगेटिव होता नहीं है, तो तुम्हें एक्स की कोई वैल्यू नहीं मिलेगी, तुम्हें एक्स की यहाँ पे कोई वैल्यू मिलेगी ही नहीं। समझ में आ गया? इसका मतलब है या तो दो जीरोस मिलते हैं, या एक मिलता है, या एक भी नहीं मिलता है। तो एटमोस्ट एन जीरो आपका आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन में, ठीक है।